हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel TargetCivilServices में। आज है 22 जुलाई और आज के इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं 22 जुलाई से जितने भी current affairs के क्वेश्चन बनेंगे सारे क्वेश्चन को इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। और साथ ही दोस्तों इन current affairs के क्वेश्चन से जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट बनेगा उन्हें भी हम देखने वाले हैं। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम जो लास्ट क्लास में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सी बॉक्साइट की प्रमुख खान है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि बॉक्साइट की जो प्रमुख खान है वह लोहरदगा है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन 4। दोस्तों यहाँ पे हम बात कर लेते हैं जो ऑप्शन है, तो ऑप्शन में है दोस्तों जावर, जहाँ पे जस्ते की खान है। वहीं पे दोस्तों हम बात करें खेतड़ी में, तो खेतड़ी तांबा उत्पादक क्षेत्र है, ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे हम दोस्तों बात करें बॉक्साइट की, तो बॉक्साइट खनिज की प्रमुख खान पलामू व लोहरदगा बगड़ू पहाड़ झारखंड के प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है। मैं आपको बता दूं कि विश्व में बॉक्साइट संसाधन के मामले में भारत का कौन सा स्थान है, तो भारत का याद रखना दोस्तों यह पांचवा स्थान है, ये आपको याद रखना है। बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है और इसकी जो उत्पत्ति है का जो संबंध है दोस्तों वह लेटराइट चट्टानों से है। मतलब इसकी उत्पत्ति का जो संबंध है वो किससे है, तो लेटराइट चट्टानों से है, ये आपको याद रखना है। और अब दोस्तों शुरुआत करते हैं जो लास्ट क्लास में हमने क्वेश्चन किए थे उनके रिवीजन की। रिवीजन का पहला क्वेश्चन है, 35 साल की उम्र के बाद किस पनडुब्बी को सेवा मुक्त कर दिया गया है? यह सेवा मुक्त किया है दोस्तों आईएनएस सिंधु ध्वज को। यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन 2। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस 2022 कब मनाया गया है? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस प्रतिवर्ष 18 जुलाई को मनाया जाता है। राइट आंसर है ऑप्शन 4। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में निर्मल सिंह कहलो जी का निधन हो गया है। दोस्तों यह किस राज्य के पूर्व स्पीकर थे? तो मैं आपको बता दूं कि निर्मल सिंह कहलो यह पूर्व स्पीकर थे दोस्तों पंजाब राज्य के। यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन दोस्तों कि उपभोक्ता के अधिकार के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए जागृति नामक शुभंकर को किसने लॉन्च किया है? दोस्तों इसे लॉन्च किया गया है उपभोक्ता मामलों के विभाग के द्वारा। यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन 2। याद रखना दोस्तों कंज्यूमर अफेयर्स डिपार्टमेंट के द्वारा जागृति नामक शुभंकर को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि सौरभ गांगुली को किस देश की संसद ने सम्मानित किया है? तो यह सम्मानित किया है ब्रिटेन की संसद ने। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन 2। अगला क्वेश्चन है कि अपनी इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? यह बना है केरल राज्य। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन थर्ड। और रिवीजन का अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों कि एफआईएच महिला हॉकी विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है?
इस खिताब को जीता है नीदरलैंड ने। यहाँ पर राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन थर्ड। और मैं आपको बता दूं कि महिला हॉकी विश्व कप 2022 की उपविजेता टीम कौन सी रही है, तो यह अर्जेंटीना रही है, ये भी आपको याद रखना है। और अब दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के current affairs की। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों अभी तक आपने हमारे लेक्चर को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दे, शेयर भी करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो दोस्तों तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन के साथ, और यह क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन है कि भारत देश की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भारत देश की जो पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति है यह Draupadi Murmu बन गई है। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन वन। दो, दोस्तों अभी तक इन्हें ऑफिशियल राष्ट्रपति घोषित नहीं किया है, लेकिन अभी तक जितने नतीजे हैं तौर पे दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं कि Draupadi Murmu जी दोस्तों भारत देश की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति बन गई है। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है हमारे देश की महिला राष्ट्रपति Draupadi Murmu. दोस्तों Draupadi Murmu भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनी है और इन्होंने yasvant सिन्हा को चुनाव में हराया है। मैं आपको बता दूं दोस्तों NDA उम्मीदवार Draupadi Murmu ने राष्ट्रपति चुनाव में विपक्ष के जो उम्मीदवार थे yasvant सिन्हा, इनको हराया है। दोस्तों Draupadi Murmu का जो जन्म है वह उन्नीस सौ अट्ठावन में उड़ीसा के मयूरभंज में हुआ था। मैं आपको बता दूं कि यह भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति बनी है और यह दोस्तों राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी का स्थान लेने वाली है। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको याद रखना है कि भारत के जो राष्ट्रपति है इससे संबंधित जो अनुच्छेद है वो कौन-कौन से है, तो दोस्तों आर्टिकल नंबर 52 से 62 के बीच राष्ट्रपति से संबंधित अनुच्छेद है, ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको राष्ट्रपति से संबंधित एक सेपरेट लेक्चर लेके आऊँगा जहाँ पे आपको पूरी प्रोसेस बताऊंगा कि राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है, राष्ट्रपति के चुनाव में कौन वोट डाल सकता है और साथ ही राष्ट्रपति से संबंधित जो भी आर्टिकल है जो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव इंपॉर्टेंट हो गए उन सभी पॉइंट पर हम डिस्कस करेंगे। तो यह लेक्चर दोस्तों जल्द ही एक से दो दिन के अंदर आपके लिए सेपरेट आ जाएगा। आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि विश्व शतरंज दिवस 2022 कब मनाया गया है। दोस्तों विश्व शतरंज दिवस मनाया जाता है 20 जुलाई को। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन 4। तो, तो दोस्तों हर साल 20 जुलाई को विश्व शतरंज दिवस के रूप में मनाया जाता है। मैं आपको बता दूं संयुक्त राष्ट्र महासभा ने वर्ष 1924 में दोस्तों पेरिस में अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ की स्थापना के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष 20 जुलाई को इस दिवस को मनाने की घोषणा की थी। यहाँ पे हम बात करें विश्व शतरंज दिवस 2022 की थीम क्या है, तो यह दोस्तों वुमेन इन चेस, ये आपको याद रखना है। इस वर्ष की थीम क्या है दोस्तों, तो वुमेन इन चेस इस वर्ष की थीम आपको याद रखना है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन 4।
20 जुलाई को विश्व शतरंज दिवस 2022 मनाया गया है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, सेवानिवृत्त सेना अधिकारी राज शुक्ला को किस आयोग का सदस्य नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों यह नियुक्त किया है इन्हें पीएससी के सदस्य के रूप में इन्हें नियुक्त किया है। यहाँ पे दोस्तों हम बात कर रहे हैं राज शुक्ला की। तो सेवानिवृत्त सेना अधिकारी राज शुक्ला को संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी का सदस्य नियुक्त किया गया है। दोस्तों लेफ्टिनेंट जनरल राज शुक्ला को भारतीय सेना में 40 वर्ष से अधिक का अनुभव है और उन्हें 2021 में, याद रखना दोस्तों, उन्हें 2021 में परम विशिष्ट सेवा मेडल से भी सम्मानित किया गया था। राज शुक्ला को दोस्तों आतंकवाद विरोधी अभियानों के लिए जाना जाता है। यहाँ पे याद रखना है आपको कि संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य के रूप में दोस्तों राज शुक्ला को नियुक्त किया है। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं यूपीएससी की, तो दोस्तों इसको डिटेल में समझ लेते हैं। संघ लोक सेवा आयोग, इसके वर्तमान में अध्यक्ष मनोज सोनी है। मैं आपको बता दूं यूपीएससी की जो स्थापना है वह 1926 अक्टूबर में हुई थी। दोस्तों यूपीएससी से जो संबंधित आर्टिकल है उसकी बात कर लेता हूं तो अनुच्छेद 315 संघ और भारत के राज्य हेतु लोक सेवा आयोग का गठन करता है। यूपीएससी के अध्यक्ष और अन्य सदस्यों की जो नियुक्ति है वह भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। यूपीएससी का दोस्तों कोई भी सदस्य छह साल की अवधि के लिए या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो तब तक पद पर रह सकता है। तो याद रखना दोस्तों यह सभी महत्वपूर्ण पॉइंट होगा यूपीएससी से जो आपको याद रखना है। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, बेन स्टोक्स किस देश के क्रिकेटर हैं जिन्होंने हाल ही में वनडे क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो बेन स्टोक्स है यह क्रिकेटर है इंग्लैंड के। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है बेन स्टोक्स। मैं आपको बता दूं कि इंग्लैंड के स्टार ऑलराउंडर बेन स्टोक्स ने वनडे क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। दोस्तों स्टोक्स ने अब तक 104 ओडीआई मैच खेले थे। स्टोक्स 2019 में दोस्तों one day world cup final में मैन ऑफ the match रहे थे। साथ ही मैं आपको बता दूं कि 2011 में उन्होंने आयरलैंड के खिलाफ ओडीआई डेब्यू किया था। तो याद रखना दोस्तों आपको कि बेन स्टोक्स का जो संबंध है वह किस देश से है, तो इंग्लैंड देश से। करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपके लिए अगला क्वेश्चन है कि खादी और ग्रामोद्योग आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो खादी और ग्रामोद्योग आयोग है इसके नए अध्यक्ष कौन बने हैं, तो यह मनोज कुमार बन गए हैं। करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड। तो मनोज कुमार खादी और ग्रामोद्योग आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं। इन्होंने दोस्तों विनय कुमार सक्सेना का स्थान लिया है।
यहाँ पे हम दोस्तों बात कर रहे हैं ग्रामोद्योग आयोग की, मतलब के वी आई सी की। के वी आई सी का यहाँ पे फुल फॉर्म भी आपको याद रखना है, Khadi and village industries commission, ये आपको याद रखना है। दोस्तों खादी और ग्रामोद्योग आयोग की जो स्थापना है वह 1956 में की गई थी और इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। याद रखना आपको खादी और ग्रामोद्योग आयोग के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं, तो यह मनोज कुमार बन गए हैं। राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड। और आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि किस राज्य में पहली डिजिटल लोक अदालत की शुरुआत की गई है, तो यह शुरुआत की है राजस्थान राज्य में। राइट आंसर है यहाँ पे दोस्तों भारत की पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मॉडल डिजिटल लोक अदालत का जो उद्घाटन है वह अठारहवें अखिल भारतीय कानून सेवा प्राधिकरण सम्मेलन के दौरान राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण के अध्यक्ष उदय उमेश ललित द्वारा किया गया है। मैं आपको बता दूं कि मुकदमों के दबाव को कम करने के लिए इसकी स्थापना की गई है। नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार दोस्तों यह भी अनुमान लगाया गया है कि भारत में अब तक के हर मामलों को सुलझाने में लगभग 324 साल लगेंगे, ये आपको याद रखना है। तो याद रखना है दोस्तों कि राजस्थान राज्य में पहली डिजिटल लोक अदालत की शुरुआत की गई है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि वर्तमान में राजस्थान राज्य के जो मुख्यमंत्री है वह कौन है, तो याद रखना अशोक गहलोत जी है और यहाँ के गवर्नर कलराज मिश्र है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि श्रीलंका देश के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं। मैं आपको बता दूं श्रीलंका देश के जो नए राष्ट्रपति है वह रानिल विक्रमसिंघे को चुना गया है। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन वन। मैं आपको बता दूं दोस्तों रानिल विक्रमसिंघे श्रीलंका के आठवें राष्ट्रपति बने हैं। श्रीलंका की संसद में हुए दोस्तों राष्ट्रपति चुनाव में 225 संसदीय संसद में रानिल विक्रमसिंघे को दोस्तों 134 वोट मिले हैं। रानिल विक्रमसिंघे ने गोतबाया राजपक्षे का स्थान लिया है। यहाँ पे हम बात करें श्रीलंका देश की, तो दोस्तों श्रीलंका देश स्थित है एशिया महाद्वीप में। श्रीलंका की राजधानी कोलंबो और श्री जयवर्धनेपुरे कोटे है। मैं आपको बता दूं श्रीलंका की मुद्रा दोस्तों रुपया है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको याद रखना है कि भारत और श्रीलंका को कौन सी स्टेट अलग करती है, तो याद रखना पाक स्ट्रेट, मतलब पाक जलडमरू दोस्तों इसे भारत और श्रीलंका को अलग करती है, ये आपको याद रखना है। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन वन रानिल विक्रमसिंघे, यह श्रीलंका के नए राष्ट्रपति बन गए हैं। और अब दोस्तों बात करते हैं आज के क्वेश्चन ऑफ the day की। इससे पहले दोस्तों लेक्चर को लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दे और शेयर भी करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो दोस्तों तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। आज के लिए आपका क्वेश्चन है कि वित्तीय आपातकाल का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है। इसका सही जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। साथ ही यहाँ पे दोस्तों और अन्य जो आर्टिकल है यदि आपको पता है तो उन्हें भी डिटेल में ज़रूर बताएं। तो आज का लेक्चर दोस्तों यहीं पर एंड होता है। अगर आपको हमारा लेक्चर और आपको हमारी मेहनत अच्छी लगती हो तो उसे लाइक ज़रूर करें, शेयर भी करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। साथ ही दोस्तों अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो इसे ज्वाइन कर ले, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। क्योंकि टेलीग्राम चैनल पर दोस्तों आपका संडे एक टेस्ट होता है जिसमें 50 क्वेश्चन होते हैं और 30 मिनट होते हैं। तो यह टेस्ट अगर अभी तक आपने नहीं दिया है तो अगले संडे से आप इसमें ज़रूर पार्टिसिपेट करें। So thank you so much guys for watching this video. Bye bye, take care.